हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel H P G K tricks with Prem में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एच पी पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम के लिए मॉक टेस्ट नंबर 19 लेकर आए हैं। और दोस्तों, इसमें हम साइंस के तीन मुख्य टॉपिक को ट्रिक के माध्यम से करेंगे। तो वीडियो जो काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा जरूर देखें। तो सबसे पहले इन टॉपिकों के बारे में बात करते हैं। तो पहला टॉपिक है मानव में होने वाले रोग, जिसमें वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, प्रोटोजोआ। और अब vitamins की बात करें तो इसमें जो है हम इनके रासायनिक नाम और vitamins की कमी से होने वाले रोग को पढ़ेंगे। और तीसरा हमारा gases, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है वो है आपका मानव में होने वाले जनित रोग में वायरस। तो वायरस की बात करें तो वायरस से जो है ये बीमारियां होती हैं, इनको ट्रिक के माध्यम से किस तरह से करेंगे तो देखिए, ट्रिक के हमारी छोटे डीएम का खास चैप्टर, ठीक है, ये ट्रिक है। और देखिए दोस्तों किस तरह से इसको इम्प्लीमेंट करना है। तो सबसे पहले छोटे से आपकी छोटी माता, ठीक है, छोटे से छोटी माता, डी से डेंगू ज्वर और एम से आपका मेनिनजाइटिस, यानी छोटे से छोटी माता और डी से डेंगू ज्वर और एम से मेनिनजाइटिस। बात करें का की, तो का का इसमें कोई रोल नहीं है, तो का इसमें साइलेंट है। नेक्स्ट है खास, तो खास से खसरा, ठीक है। और बात करें चैप्टर की, तो चैप्टर से सी से चेचक, एच से हर्पीज हेपेटाइटिस यानी कि पीलिया रोग जिसे हिंदी में कहते हैं, ए से आपका एड्स, पी से पोलियो, टी से ट्रैकोमा, ई से इन्फ्लुएंजा और आर से रेबीज, ठीक है। आई होप आपको समझ आ गई होगी कि इसको किस तरह से इम्प्लीमेंट करना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट करते हैं बात जीवाणु की। तो देखिए जीवाणु को किस तरह से, जीवाणु की किस तरह से ट्रिक बनती है इनसे जनित रोग को याद रखने की। तो इसकी बनती है डी एन टी का प्लेट टी है, यानी डी एन टी को आप समझ सकते हैं डोंट, ठीक है, डोंट का प्लेट टी है। तो देखिए दोस्तों इसको किस तरह से इंप्लीमेंट करेंगे, डी से डिप्थीरिया, एन से निमोनिया, टी से आपका तपेदिक यानी टीबी और का से आपका काली खांसी। और प्लेट को हम अलग अलग करते हैं, जिसमें प्ले से आपका प्लेग हो जाएगा, ठीक है, पे प्ले से प्लेग और ट से टाइफाइड और टी से टीटनेस और है से हैजा, ठीक है, ये भी आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट है हमारा कवक, जिसे फंगस, इंग्लिश में फंगस कहते हैं, ठीक है। तो फंगस के लिए वेरी फनी जो ट्रिक है, देखिए दोस्तों, गांजा दामाद खाए फ्रूट, यानी गंजा दामाद खाए फ्रूट। तो देखिए दोस्तों, गांजा से आपका गंजापन, दामा से दमा और द से दाद, यानी गांजा दामाद, ठीक है। और खाए फ्रूट, खाए से आपका खास खुजली और फ्रूट से एथलीट फूट, ठीक है। नेक्स्ट प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ की बात करें तो देखिए दोस्तों, इसकी ट्रिक है सोफा पे काम, यानी आप इसको समझ सकते हैं सोफे पे काम, ठीक है, सोफे पे कार्य। तो देखिए तो देखिए दोस्तों, सो से सोने की बीमारी, पा से पारिया, पायरिया, पे से पैचिस और का से काला जार और म से मलेरिया। नेक्स्ट है हमारा vitamins. तो vitamins की बात करें, सबसे पहले vitamins की खोज जो है आपकी कैसिमर फंक ने की थी 1912 में, ठीक है, 1912 में। विटामिन के रासायनिक नाम को याद रखने की ट्रिक है आपकी, ये देखिए दोस्तों, रथ पर एक ट्रॉफी, जिसमें र से आपका ए, थ से बी, पर इसमें साइलेंट, ए से सी, क से डी, ट्र से आपका ई और फी से आपका के। देखिए दोस्तों, ए से होता है रेटिनॉल, यानी र आपका रेटिनॉल, थ से थाइमिन, प इसमें कोई नहीं है, ए से आपका एस्कर्बिक अम्ल और के से कैल्सीफेरॉल, टी से टेकोफेरॉल, टोकोफेरॉल और फी से आपका फिलोक्विनोन। देखिए दोस्तों, रथ पर एक ट्रॉफी, और इस तरह से आपने इसको याद रखना है। और vitamins की कमी के कारण, कारण से होने वाले रोग देखिए दोस्तों, यदि शरीर में विटामिन ए की कमी हो जाती है तो आपको रतौंधी रोग हो जाएगा, ठीक है। और विटामिन बी से बेरी बेरी, विटामिन सी से स्कर्वी, विटामिन डी से रिकेटस और विटामिन ई से नपुंसकता और विटामिन के से आपका रक्त का थक्का ना बनना। और नेक्स्ट है हमारा वसा में घुलनशील और घुलनशील और आपका पानी में घुलनशील। देखिए दोस्तों, ये दो मेरे पास ग्लास है, ठीक है। एक, एक में जो है आपका बी और सी है और दूसरा में आपका कीड़ा है, यानी एक में बसा है, ठीक है, बी और सी नहीं, सॉरी, इसमें जो है बसा है और इसमें जो आपका पानी है, ठीक है। पानी में जो है आपकी बी और सी घुल जाएगी, ठीक है, पानी में जो है बी और सी घुल जाएगी। और यदि बसा की बात करें तो इसमें जो आपका कीड़ा घुल जाएगा, यानी इसमें यदि कीड़ा जाता है तो वो क्या हो जाता है, घुल जाता है, घुल जाता है, ठीक है। इसको ही आप याद रखें, जिसमें vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए, यानी कीड़ा से आप इसको याद रख लें। और बी और सी आपका पानी में घुल जाता है। क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि बी किसमें घुलेगा, पानी में, वसा में, आपको ऑप्शन दिए जाएँगे उसमें, ठीक है। तो आपको याद रखना है पानी में विटामिन बी और सी और वसा में आपका कीड़ा घुल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा gases, very very most important question इसमें मैंने लिया है, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे सबसे हल्की गैस की। तो सबसे हल्की गैस होती है आपकी हाइड्रोजन, ठीक है, इसको याद रख लें। सबसे भारी गैस रेडॉन, और सबसे हल्की धातु तो लिथियम, और सबसे भारी धातु ओसियम। और दोस्तों सबसे हल्का तत्व, तो सबसे हल्का तत्व आपका हाइड्रोजन। देखिए दोस्तों हाइड्रोजन दो बार आ गया, एक में हल्की गैस और दूसरे में हल्का तत्व। और दोस्तों सबसे भारी तत्व है आपका यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम। और सबसे भारी सॉरी यूरेनियम, और सबसे हल्की अधातु तो आपकी तो है आपकी हाइड्रोजन। तो देखिए दोस्तों हाइड्रोजन तीन बार आ गया, सबसे हल्की गैस, सबसे हल्का तत्व और सबसे हल्की अधातु, ठीक है, सॉरी सबसे हाँ सबसे हल्की अधातु, ठीक है। और नेक्स्ट देखेंगे हम सबसे भारी अधातु, तो है आपकी कार्बन। और, और वायुयान के टायरों टायर में गैस। तो देखिए दोस्तों जो जहाज़ होते हैं जो आपके आकाश में उड़ते हैं उसमें जो है आपका हीलियम और प्लस नाइट्रोजन गैस होती है, ठीक है, इसको भी आप याद रख लें। और हवा से भी हल्की गैस, तो ये भी आपकी हाइड्रोजन। तो ये चार होगी, सबसे हल्की गैस, सबसे हल्का तत्व, सबसे हल्की अधातु और सबसे हल्की गैस। और सबसे भारी गैस की बात करें तो है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड। और हीलियम की खोज की बात करें तो वो की आपकी लोकियर ने। और दोस्तों वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन का बटन दबा ले और लाइक का बटन भी जरूर दबा लें। कीप वॉचिंग आवर वीडियो. मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।